हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 5 अक्टूबर और 5 अक्टूबर 2023 का मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर मैं लेकर आ चुका हूं आपके सामने। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर। वीडियो को पसंद आएगी तो लाइक और शेयर करना अभी नहीं, वीडियो एंड तक देख लो, उसके बाद पसंद आएगी तब करना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले रिवीजन से, कल का रिवीजन करेंगे हमेशा की तरह, जैसे कि आप जानते हो कि हम लोग एक दिन का पहले का पहले रिवीजन कर लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था कि 2023 का भौतिकी का नोबेल किसे मिला था, तो ये मिला था पियरे एगोस्टिनी को, फेरेंक क्रॉस को और एनी एल हुइलियर को, इनको फिजिक्स में मिला था। कैटालिन कॉरिको और ड्रू वीसमैन, इनको मिला था मेडिसिन यानी कि चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार, और मतलब मिला मतलब कि अभी घोषणा की गई है, 10 दिसंबर को दिया जाएगा। और अभी हाल ही में इंडोनेशिया ने दक्षिण पूर्व एशिया की पहली हाई स्पीड रेलवे हुस लॉन्च किया है, हुस चाइना की मदद से। इसके अलावा उत्तर प्रदेश सरकार ने 2 अक्टूबर 2023 को हर घर सौर अभियान शुरू किया है लखनऊ और वाराणसी में। 4 से 10 अक्टूबर के बीच में विश्व अंतरिक्ष सप्ताह मनाया गया। इस बार की इसकी थीम रखी गई थी अंतरिक्ष और उद्यमिता यानी स्पेस एंड एंटरप्रेन्योरशिप। हाल ही में सीमा सड़क संगठन के यानी बीआरओ के नए महानिदेशक दोस्तों बनाए गए हैं lieutenant general R S Reen. Okay, अब बात करते हैं सैफ अंडर 19 टूर्नामेंट की। इसको भारत ने जीत लिया है। सैफ का मेन वाला भी भारत ने जीता है, अंडर 19 वाला भी जीत गया। नारी शक्ति वंदन अधिनियम, अब ये अधिनियम बन चुका है, अब तक बिल था, अब ये अधिनियम बन चुका है। इसके लिए भारतीय संविधान में 106वां संविधान संशोधन किया गया। अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के मेंटर के रूप में अजय जडेजा नियुक्त किए गए हैं। और 4 और 5 अक्टूबर को भारतीय सेना, भारतीय नौसेना के द्वारा स्वावलंबन 2.0 लॉन्च किया गया है। ये एक प्रकार का प्रदर्शनी है। तो ये टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चन थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है क्विकली रिवीजन, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक मिनट में। अब बात करेंगे हम लोग आज की करंट अफेयर की, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं आपको, इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए ना तो आप MJT ऐप का रुख कीजिए। डिटेल पीडीएफ आपको यहीं मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ यहीं मिलेगी, MJT ऐप की कोई और शाखा नहीं है। चलिए आगे देखते हैं अब आज की करंट अफेयर। तो पहला क्वेश्चन, 5 अक्टूबर 2023 को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया गया? तो 5 अक्टूबर को दोस्तों मनाया जाता है विश्व शिक्षक दिवस। तो आप सभी को हैप्पी टीचर्स डे, आप लोग भी बहुत कुछ सिखाते हो हमको। तो विश्व टीचर्स दिवस जो है ये 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय शिक्षक दिवस हम लोग 5 सितंबर को मनाते हैं। और आपको बताया भी गया था कि 5 सितंबर को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की जयंती पर हम लोग राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाते हैं। ये 5 अक्टूबर है। तो ये प्रत्येक वर्ष 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। टीचर्स के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए, टीचर्स का क्या महत्व है ये बताने के लिए, टीचर्स की वीडियो को लाइक शेयर करने के लिए, जो आप नहीं करते हो कर दिया करो, इसके लिए ये मनाया जाता है। तो 1966 में यूनेस्को और आईएलओ ने पेरिस में शिक्षकों की स्थिति पर एक सम्मेलन किया था। तो ये जो सम्मेलन 1966 में हुआ था, इसी की 30वीं वर्षगांठ थी दोस्तों, यानी कि इसका 30 वर्ष पूरा हुआ था 1966 का उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है, 30वीं वर्षगांठ, इसको जोड़ने मत लगना। तो इसी को चिन्हित करने के लिए उन्नीस से शुरू किया गया है। हो सकता है किसी वर्ष दो बार हो गया हो। चलिए, तो ये विश्व शिक्षक दिवस हुआ। अब एक और दिवस मैंने आपको उसी ऑप्शन में दिया था, अगर आप ध्यान दोगे, विश्व पशु कल्याण दिवस। हमारा मानना है कि जब दिवस के जब दो चार क्वेश्चन रहे तो एक ही में कवर कर लो, क्यों फालतू में अलग से क्वेश्चन करो। तो इसको भी देख लेते हैं। ये मनाया जाता है चार अक्टूबर को। ध्यान रहे, चार अक्टूबर को वर्ल्ड एनिमल डे मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट होता है। पशुओं का क्या महत्व है हमारे समाज में, हमारी पृथ्वी पर, इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए, साथ ही साथ पशुओं का कैसे संरक्षण किया जाए, एनिमल्स का क्या कैसे संरक्षण किया जाए, इसके प्रति जागरूकता फैलाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। और इस बार की थीम है इंपॉर्टेंट। थीम क्या रखी गई है? ग्रेट और स्मॉल लव देम ऑल। छोटे हो, बड़े हो, महान हो या ना महान हो, सभी से प्यार करो, सभी प्रकार से एनिमल से प्यार करो। तो 1931 में दोस्तों फ्लोरेंस इटली में अंतर्राष्ट्रीय पशु संरक्षण कांग्रेस हुआ था और उसी में इसकी घोषणा की गई थी कि भैया आपसे हम लोग मनाएंगे विश्व पशु दिवस। ठीक, चलिए अब ये रहा अक्टूबर के अभी तक का महत्वपूर्ण दिवस। कल मैंने रिवीजन करवाया था, तो आज हम लोग बढ़ते हैं आगे। हाल ही में क्वांटम डॉट्स की खोज के लिए रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार किसे दिए जाने की घोषणा हुई है? तो क्वांटम डॉट्स की खोज के लिए रसायन का नोबेल यानी केमिस्ट्री का नोबेल दिया जाएगा इस बार मॉगी जी बावेंडी को, लुइस ई ब्रूस को और ओलेक्सी आई एकिमोव को। तो उपरोक्त तो सभी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी इस बार भी तीन व्यक्तियों को सम्मानित किया जा रहा है नोबेल से, रसायन के नोबेल से। इन तीन व्यक्तियों की खूबसूरत तस्वीर यहाँ पर देख लीजिए। ये तीनों को for discovery and synthesis of quantum dots इसके लिए ये दिया जा रहा है। इसमें जो मोंगी जी बोवंडी हैं ये फ्रांस के रहने वाले हैं और Massachusetts Institute of Technology USA में प्रोफेसर हैं। लुई ई ब्रूस जो हैं ये यूएसए के रहने वाले हैं और कोलंबिया यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं। एलेक्सी आई एकिमोव ये सोवियत संघ रूस के हैं। एक्चुअली में जब यूएसएसआर का विघटन विघटन नहीं हुआ था तभी ये पैदा हुए थे। उसके बाद अभी ये यूएसए में जाकर रहने लगे हैं, तो या कहें हम लोग सोवियत संघ रूस मूल के अमेरिकी हैं ये। ठीक है, nano crystal technology Inc New York में ये चीफ साइंटिस्ट हैं, तो इनको मिला है क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए। ये तो हुआ रसायन का। अब रिवीजन कर लेते हैं पिछला दोनों का। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, छह के छह मैं रोजाना आपका रिवीजन करवाऊंगा, तो पिछला जो है दो इसको रिवीजन कर लो। जैसे चिकित्सा का सबसे पहले दिया जाता है कैटलिन कॉरिको को दिया गया, अमेरिका के रहने वाले हैं। ड्रू वीसमैन, इनको ये हंगरी के रहने वाले हैं, इनको दोनों को चिकित्सा के लिए दिया गया। भौतिकी के लिए तीन को दिया गया, पियरे एगोस्टिनी को अमेरिका के रहने वाले हैं, फॉरेन क्रॉस को जर्मनी के रहने वाले हैं और एनी एल हुइलियर ये फ्रांस की रहने वाली हैं। और रसायन विज्ञान का मैंने आपको बताया। अच्छा, ये तो रहा ठीक है इस बार का। असली कंटेंट क्या है? असली कंटेंट है ये।
ये हैं भारत के नोबेल पुरस्कार विजेता। आ, आप तो सुने होंगे या पढ़े भी होंगे जब इससे पहले, तो आप पूरा बस एक साथ केवल एक लाइन में पढ़ते आए होंगे। आज मैं आपको असली चीज बताऊंगा। देखो, भारत के नोबेल पुरस्कार विजेताओं को भी कैटेगराइज किया जा सकता है। एक्चुअली में अगर देखा जाए ठीक तरीके से पूर्णतः गणतंत्र भारत के अगर कोई नोबेल पुरस्कार विजेता की बात करें तो केवल दो लोगों ने जीता है। बिल्कुल सही सुना आपने, बताते हैं कैसे। ब्रिटिश भारत जब चल रहा था तो ब्रिटिश भारतीय नागरिक थे रविन्द्रनाथ टैगोर जी और चंद्रशेखर वेंकट रमन, इन दोनों को तो मिला था। हालांकि ये भी भारतीय ही माने जाएंगे, पूरे तरीके से भारतीय हैं, भारत में ही रहे और भारत में ही इन्होंने खोज वगैरह की। तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी जो हैं ये साहित्य के क्षेत्र में पाए थे और साहित्य के क्षेत्र के इकलौते विजेता हैं, आज तक कोई दोबारा नहीं पाया। एशिया के भी पहले नोबेल विजेता थे। 1913 में इनको गीतांजलि के लिए मिला था, मैं लिख दे रहा हूं, गीतांजलि के लिए उनको मिला था। इसके बाद चंद्रशेखर वेंकटरमन, जो कि हम लोग सीवी रमन के नाम से ज्यादा जानते हैं, भौतिकी के क्षेत्र में इनको नोबेल मिला था 1930 में रमन इफेक्ट की खोज की वजह से। रमन इफेक्ट की इन्होंने खोज करी थी, इसके लिए इनको मिला था 1930 में। भारत गणराज्य बना 1950 में और उसके बाद ब्रिटिश भारत समाप्त हो गया। तो भारत गणराज्य की अगर नागरिक की बात करें जो विजेता है नोबेल के, तो उसमें है अमर्त्य सेन, अर्थशास्त्र का मिला था इनको और उन्नीस सौ अट्ठानवे में इनको अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल मिला था। कैलाश सत्यार्थी जी को शांति के लिए मिला था, शांति के लिए यानी पीस के लिए पाया था इन्होंने, और यही है जो शेयर किए थे अपना शांति वाला पुरस्कार किसके साथ, मलाला यूसुफजई के साथ, है ना। कब मिला था? 2014 में मिला था। और अगर बात करें, अब बस इतना खत्म, ये भारतीय हैं। अगर बात करें भारतीय मूल के प्रवासी नागरिक, जिनको आप ये मानते हो कि भारतीय हैं, ये भारतीय विजेता हैं, एक्चुअली में वो भारत के थे, भारत में पैदा हुए, लेकिन अपना जीवन वहीं पर बिताया दूसरे देशों में, उसमें मैक्सिमम अमेरिका में रहे। जैसे जैसे डॉक्टर हरगोविंद खुराना जी, ये चिकित्सा का नोबेल पाए थे उन्नीस सौ अड़सठ में, लेकिन ये भारतीय मूल के अमेरिकी थे। ऐसे ही सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, ये इन्होंने चंद्रशेखर सीमा तय की थी ना ब्लैक होल के लिए, भौतिकी का नोबेल प्राप्त किए, लेकिन ये भी उन्नीस सौ तिरासी में पाए तो थे, लेकिन ये भी यूएसए में रह रहे थे। वेंकट रमन रामकृष्णन, ये दोस्तों ये भी भारतीय मूल के थे, लेकिन ये यूके में जाकर के रह रहे थे और रसायन विज्ञान का इन्हें नोबेल मिला 2009 में। ऐसे ही अभिजीत बनर्जी जो हैं, ये भी यूएसए में जाकर रह रहे थे, यूएसए के नागरिक हैं, भारतीय मूल के हैं, इनको अर्थशास्त्र का मिला था अभी 2019 में। क्लियर है ना? ये बातें याद रखना इंपॉर्टेंट है। एक और मैं बोनस पॉइंट आपको बताना चाहता हूँ। बोनस पॉइंट क्या है, यहां पर मैं लिख दे रहा हूं। बोनस पॉइंट है दोस्तों दलाई लामा। दलाई लामा, दलाई लामा जो है ये ऐसे व्यक्ति हैं, वैसे तीन व्यक्ति ऐसे हैं, उनमें से दलाई लामा एक ऐसे व्यक्ति हैं जो दूसरे देश के थे, दूसरे देश के मूल के थे और भारत में आकर के रहने लगे, यानी भारतीय बन गए। जैसे यहाँ पर ये लोग भारतीय मूल के थे, दूसरे देश में आकर रहने लगे, ऐसे ही तीन ऐसे भारतीय नोबेल विजेता हैं जो दूसरे देश के थे, भारत में आकर रहने लगे और वो नोबेल जीते। जैसे दलाई लामा की बात करें तो जब तिब्बत, तिब्बत को कब्जा करने के लिए चाइना रपटाया था तो ये भागे थे आकर के हिमाचल प्रदेश में उन्नीस सौ उनसठ में, और इनको उन्नीस सौ उनसठ के लिए दिया जाना था, लेकिन अब वो अनाउंस किया गया चौसठ साल बाद, तो उन्नीस सौ के लिए, 1959 के लिए चौसठ साल बाद इनको अभी मिला है, साल बाद इनको दिया जाएगा, ठीक है ना, शांति का नोबेल दिया जाएगा दलाई लामा को, ध्यान रखना चौसठ साल बाद। और ये क्वेश्चन अभी पूछा गया था वीडियो एग्जाम में, ये बोनस है, इसको रख लो। आगे बढ़ते हैं। भारत के बाहर कहां पर 14 अक्टूबर को भीमराव अंबेडकर जी की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किया जाएगा? तो दोस्तों भारत के बाहर अभी हाल ही में अमेरिका में, अमेरिका में घोषणा हुई है, बन चुकी है मूर्ति, इसका अनावरण किया जाएगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की मूर्ति होगी, 14 अक्टूबर को इसका अनावरण किया जाएगा, यानी कि इसका आवरण हटाया जाएगा, समझ लो कि मूर्ति रिवील की जाएगी दुनिया के सामने। तो ये होगा। इसका नाम क्या रखा गया है? Statue of equality. ध्यान रहे, स्टैचू ऑफ इक्वलिटी के नाम से दो अब मूर्तियां हो गई हैं। तो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी की ये प्रतिमा होगी और कहां पर? ये मैरीलैंड यूएसए में स्थापित की जाएगी। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी नाम होगा 14 अक्टूबर को। और राम बी सुतार जी जो हैं, इन्होंने इसे बनाया है। राम बी सुतार याद हो आपको, ये वही हैं जिन्होंने स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाया है, स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाया हुआ है, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति है, केवड़िया गुजरात में है। तो इसको इन्होंने बताया, बनाया हुआ है, दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी भी अब इन्होंने ही बनाया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की भारत के बाहर सबसे बड़ी प्रतिमा है ये, ठीक। अब एक बात और, ये 14 अक्टूबर को ही क्यों उद्घाटन किया जाएगा, बार बार मैं इस पर क्यों फोकस कर रहा हूं, क्योंकि 14 अक्टूबर 1956 के ही दिन दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने बौद्ध धर्म धारण किया था, इसीलिए ये 14 अक्टूबर का दिन किया गया है। चलो फटाफट से रिवीजन करते हैं। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी नाम से एक और इक्वलिटी है, हैदराबाद में है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी रामानुजाचार्य की, याद रहेगा आपको। स्टैचू ऑफ यूनिटी मैंने आपको बताया केवड़िया गुजरात में है, सरदार सरोवर डैम के पास नर्मदा नदी के किनारे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति है, एक सौ बयासी मीटर की और दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है। उसके बाद statue of prosperity Kempegowda ji की मूर्ति है, बेंगलुरु में यह स्थित है और बेंगलुरु के संस्थापक थे कैंपेगौड़ा जी, इसलिए वहां पर स्थापित किया गया। डॉक्टर अंबेडकर जी की ही एक स्टैचू ऑफ नॉलेज जो प्रतिमा है वो है महाराष्ट्र में, याद रखना, महाराष्ट्र में नागपुर में इनका जन्म हुआ था। अच्छा, इसके बाद स्टैचू ऑफ पीस ये जम्मू कश्मीर में है। जम्मू कश्मीर में रामानुजाचार्य जी की ही मूर्ति है। रामानुजाचार्य जो है कश्मीर में भी जाकर के तप वगैरह तपस्या कर रहे थे, तो वहां पर जाकर के इनकी स्टैचू ऑफ पीस स्थापित की गई है। इसके अलावा अभी ओमकारेश्वर में दोस्तों स्टैचू ऑफ वननेस स्थापित किया गया है शंकराचार्य जी की, आदि गुरु शंकराचार्य की, याद रखना। राजस्थान में स्टैचू ऑफ बिलीव है भगवान शंकर की, स्टैचू ऑफ बिलीव। क्लियर है? कॉपी पेन लेकर के बैठा करो, नोट डाउन कर लिया करो, हर चीज पीडीएफ में नहीं मिलती। आगे, हाल ही में जारी ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? तो अभी दोस्तों ओकला, ओकला आप जानते हो ना, ओकला के द्वारा अभी ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग जारी की गई। इसमें बताया गया कि भारत आ गया है सैंतालीसवें स्थान पर और भारत ने ना बड़े बड़े देशों को पीछे कर दिया है, जापान, यूके, इन सब देशों को पीछे कर दिया है ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग में। तो मोबाइल में स्पीड में काफी अच्छा चल रहा है यहाँ पर, फाइव फाइव जी भी धीरे धीरे लागू हो ही गया है, तो इस वजह से काफी ज्यादा यहाँ पर तीन दशमलव पांच नौ गुना स्पीड बढ़ गई है।
फिलहाल अगर टॉप पर बात करें तो संयुक्त अरब अमीरात है। संयुक्त अरब अमीरात में ना 190 एमबीपीएस की एवरेज स्पीड चल रही है भाई, 190 एमबीपीएस की। कतर में जो है, कतर में भी ऐसे 150 के आसपास में चल रही है, कुवैत में, कुवैत में भी ऐसे चल रही है। भारत में अगर बात करें तो भारत में अभी स्पीड जो है ना ये 19 से 50 के बीच में चल रही है, 19 से 50 एमबीपीएस की स्पीड में चल रही है, यहाँ पर लिखा नहीं गया है। फिलहाल ये मोबाइल रैंकिंग है। अब ये इंडेक्स रैंकिंग से क्वेश्चन है तो हम लोग रिवीजन करेंगे। रिवीजन देखो, WIPO इसके द्वारा दोस्तों ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जारी किया गया था, इसमें भारत था 40वें स्थान पर। आईएमडी की वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग यानी कि विश्व प्रतिभा सूचकांक जारी किया गया और इसमें 56वें स्थान पर भारत है। अच्छा, इनोवेशन मतलब नवाचार सूचकांक होता है, ठीक है ना, नवाचार। विश्व प्रेस स्वतंत्रता यानी कि प्रेस फ्रीडम जो इंडेक्स है ये रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी की जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें जारीकर्ता पूछा जाएगा। इसमें एक सौ इकसठवें स्थान पर हम लोग हैं, जानते ही हो आप, ठीक है। और वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक यानी कि कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स जिसे कहते हैं, आईएमडी जारी करता है और इसमें भी हम लोग 40वें स्थान पर हैं। WEF की ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसे जारी करता है और 127वें स्थान पर हम लोग इसमें हैं। हैंके की वार्षिक दुख सूचकांक आई है, इसमें 103वें स्थान पर है हम लोग, बहुत दुखी हैं। वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक यूएससीसी यानी कि United States Chamber of Commerce के द्वारा जारी की जाती है, 42वें स्थान पर इसमें है। विश्व बैंक का रसद संपदा यानी कि लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी की गई, इसमें हम लोग 38वें पर हैं और हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में हम लोग 80वें स्थान पर हैं। रिवीजन करते रहा करो, ये एक एक बार बीच बीच में अगर रीडिंग लगा पाओ लगाते रहा करो, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, चीजें पूछी जाएंगी। अक्टूबर 2023 में देखो, जो लोग ना पिछले 8-10 दिनों से फॉलो कर रहे होंगे या कहें कि पिछले एक महीने से फॉलो कर रहे होंगे, जब से ये नया डिजिटल बोर्ड वाला फॉर्मेट आया है, उनका करंट अफेयर समझो पिछले एक साल का साथ साथ तैयार होते चल रहा है, daily current affairs से ही। डेली का आप देखते हो, साथ साथ में पिछले छह महीना साल भर का भी आप तैयार करते चल रहे हो। आप इसका इफेक्ट अभी नहीं देख पाओगे, जब आप एग्जाम में बैठोगे ना तब आपके सामने देखना, आपको लगेगा जैसे यार मैं ही भगवान हूँ, है ना, आपको सब आता रहेगा, अब सब कर ले जाओगे। अक्टूबर 2023 में भारत और बांग्लादेश के बीच कहां पर संयुक्त सैन्य अभ्यास संप्रीति शुरू हुआ? ज्यादा कॉन्फिडेंस में भी मत आ जाना। तो संप्रीति शुरू हुआ दोस्तों भारत और बांग्लादेश के बीच में मेघालय में। एक्सरसाइज संप्रीति ये भारत और बांग्लादेश के बीच में होता ही है और इस बार वाला जो संस्करण है ये उमरेई मेघालय में किया गया, उमरेई मेघालय में ये किया गया है एक्सरसाइज संप्रीति, ठीक है। इस बार का कौन सा संस्करण है? इस बार का ये 11वां संस्करण है, इलेवेंथ एडिशन है इस बार का। तो पिछले 10 संस्करण तो सक्सेसफुल हो गए हैं। पहला वाला कब हुआ था? पहला वाला 2009 में हुआ था असम के जोरहाट में, है ना, असम के जोरहाट में एक्सरसाइज संप्रीति हुआ था। अब तो ये तो एक्सरसाइज है, सैन्य अभ्यास है। चलो फिर से करते हैं रिवीजन। पिछले दिनों में कौन कौन से सैन्य अभ्यास कहां कहां पर हुए, किनके किनके बीच हुए?
युद्ध अभ्यास नाम का सैन्य अभ्यास अभी भारत और अमेरिका के बीच में हुआ, ये यूएसए के अलास्का में हुआ। आसियान सैन्य अभ्यास आसियान के 10 सदस्य देशों द्वारा किया गया, दक्षिण एशिया के इंडोनेशिया के दक्षिण नाटुना सागर में। त्रिशूल जो है ये भारतीय वायुसेना ने किया, भारत में किया, चीन और पाकिस्तान की सीमा पर नजर बनाए रखने के लिए। ब्राइट स्टार 2023 जो है भारत, अमेरिका, कतर, सऊदी अरब, मिस्र और ग्रीस के बीच में हुआ, काहिरा एयरबेस मिस्र में हुआ। SIMBEX Singapore India maritime bilateral exercise है, भारत सिंगापुर के बीच में होता है, सिंगापुर में इस बार हुआ। वरुण जो हुआ ये भारत और फ्रांस के बीच में होता है, अरब सागर में इस बार किया गया। वरुण, गरुण और इसके बाद शक्ति और फ्रिंजेक्स, ये सब होता है किसके बीच में, भारत फ्रांस। असिंडेक्स यानी कि ऑस्ट्रेलिया इंडिया एक्सरसाइज, ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ, इस बार सिडनी में हुआ। तरंग शक्ति मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, इस बार कैंसिल हो गई है, अगली साल ये होगी 2024 में और भारत में ही होगी। इसके अलावा जायद तलवार भारत और यूएई के बीच में होता है, यूएई में इस बार किया जाएगा और किया गया मतलब मालाबार अभ्यास क्वाड मेंबर्स के बीच में होता है, ऑस्ट्रेलिया में इस बार आयोजन इसका हुआ। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला, हाल ही में कहां पर पश्मीना क्राफ्ट को जीआई टैग दिया गया? तो पश्मीना क्राफ्ट ये दोस्तों है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में पश्मीना क्राफ्ट बनाए जाते हैं, ये एक स्पेशल तौर के शिल्प होते हैं, कुछ इस प्रकार से ये लोग बनाते हैं पश्मीना क्राफ्ट, और ये बहुत ज्यादा पॉपुलर है। मतलब पश्मीना शॉल, पश्मीना क्राफ्ट के जो और भी जो कपड़े हैं ये सभी बहुत ज्यादा फेमस होते हैं। कश्मीरी कपड़े भी आप जनरली जानते हो, यूजुअली पश्मीना क्राफ्ट होते हैं, बहुत स्पेशल होते हैं, बड़ी महंगे दामों में भी मिलते हैं। तो फिलहाल जम्मू कश्मीर के सुरम्य जिले के कठुआ से निकलने वाले सदियों पुराने पारंपरिक ये शिल्प हैं बसोहाली पश्मीना क्राफ्ट। ठीक, बसोहाली से ही मैंने आपको बताया था अभी कुछ दिन पहले बसोहाली पेंटिंग, वो भी याद रखना। तो बसोहाली पश्मीना अपनी असाधारण कोमलता, बारीकी और पंख जैसे वजन के लिए जाना जाता है और इसे अभी दिया गया है जीआई टैग। आज मैं जीआई टैग के बारे में आपको नहीं बताऊंगा, मैं कराऊंगा आपका रिवीजन। तो दोस्तों ये जम्मू कश्मीर का प्रोडक्ट है। जम्मू कश्मीर के अभी कौन कौन से प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला उनको देखते हैं पहले। आगे मत देखना, जहां जहां मैं पढ़ूंगा वही वही देखना, आगे मत भागना। भद्रवाह राजमा और रामबन सुलाई शहद को जम्मू कश्मीर का ये प्रोडक्ट है, इसको दिया गया GI tag. Rajouri Chikri wood craft और मुस्क बुच्ची चावल, इसको दिया गया जीआई टैग। इसके अलावा जम्मू कश्मीर के बसोहाली पेंटिंग को दिया गया था, बसोहाली पेंटिंग को दिया गया था अभी जीआई टैग। इसके अलावा मैंने आपको बताया है कि इसी के गुच्छी मशरूम को भी मिल चुका है जीआई टैग, गुच्छी मशरूम को मिल चुका है जीआई टैग। और तो और जम्मू कश्मीर का केसर मत भूल जाना, दाने दाने में है केसर का स्वाद, इसको भी जीआई टैग मिल चुका है। ये सभी जम्मू कश्मीर के प्रोडक्ट हुए। अब रिसेंटली कुछ और दिए गए हैं जिनको जीआई टैग मिला है, जैसे जलेसर धातु शिल्प, ये उत्तर प्रदेश के एटा जिले में। गोवा बेबिंका और मनकुराड आम गोवा का प्रोडक्ट है, इसको जीआई टैग मिला। बीकानेर कासिदकारी शिल्प ये राजस्थान का है, यहाँ पर देखिए ये तीन राजस्थान के हैं, बीकानेर उस्ता कला और उदयपुर कोफ्तकारी मेटल क्राफ्ट। रायगढ़ा साल और काला जीरा चावल ये उड़ीसा का है जिसको जीआई टैग मिला। चोकुआ चावल ये असम का है जिसे जीआई टैग मिला है। क्लियर इतना? आगे बढ़ते हैं।
अच्छा, सितंबर महीने की ई बुक आ चुकी है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। इसको अगर आपने नहीं लिया है अभी तक, जाकर के एक बार लेकर देखो। जबरदस्त कंटेंट के साथ chapter by chapter detail explanation वाली ये ई बुक है। 350 क्वेश्चंस बहुत ही शानदार तरीके से एक्सप्लेनेशन के साथ आपको दिए गए हैं। क्वेश्चन रहेगा, ऑप्शन रहेगा, उसके नीचे एक्सप्लेनेशन रहेगा, यानी आप पहले अपना खुद से आंसर करो छिपा करके, उसके बाद आंसर देकर एक्सप्लेनेशन पढ़ करके वो क्वेश्चन पक्का कर लो। ऐसे ऐसे साढ़े तीन सौ क्वेश्चन है और सिर्फ ऐसे लगातार नहीं है, इसमें भी मेहनत की गई है। चैप्टर बाय चैप्टर बहुत ही अच्छे तरीके से कंपाइलेशन किया गया है। स्पोर्ट्स के क्वेश्चन सब अलग, अवार्ड्स के क्वेश्चन अलग, योजनाओं के क्वेश्चन अलग, महोत्सव मेले के क्वेश्चन अलग, सारा चीज बहुत ही अच्छी बेहतरीन तरीके से कंपाइलेशन के साथ है। मैं आपसे कहूंगा अगर आपने अभी तक कभी ई बुक नहीं लिया है, एक बार लेकर के देखो, जबरदस्त चीज है ये। अगर हिंदी वाले बच्चे हो तो हिंदी से लो, अगर इंग्लिश वाले हो तो इंग्लिश वाली ई बुक ले सकते हो। MJT ऐप पर मिलेगी। MJT ऐप पर बेस्ट ई बुक सेक्शन में जाकर के आप लोगे अगर, तो वहां पर आपको डिस्काउंटेड भी प्राइस में मिल जाता है। अगर वैसे नहीं चाहिए तो आप व्हाट्सएप करिएगा, आपको व्हाट्सएप से भी वहां पर आपको ऑप्शन बताया जाएगा। अगला, वर्ल्ड बैंक के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2024 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? ये लोग तो फालतू का प्रेडिक्शन करते रहते हैं। वर्ल्ड बैंक जो है, विश्व बैंक, जीडीपी ग्रोथ रेट जो है इसने बताया है 6.3% रहेगी 2023-24 में भारत की। इनका जब मन करता है रिपोर्ट निकाल देते हैं, हम लोग के लिए टेंशन बढ़ा देते हैं, घटाते बढ़ाते रहते हैं, सब एजेंसियां ऐसे करते रहती हैं। अब ये बताए हैं फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में 6.3% है, ठीक है। और वर्ल्ड बैंक का ये है, तो भाई वर्ल्ड बैंक है तो इसकी थोड़ा इज्जत वैल्यू करनी पड़ेगी, इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। 6.3% है। तो अजय बंगा अध्यक्ष हैं, ये भारतीय मूल के हैं, इनका भी नाम याद रहना चाहिए आपको। वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 में, हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। हाल ही में नौसेना स्टाफ का, ये नौसेना स्टाफ रहेगा, नौसेना स्टाफ का नया उप प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों अभी vice chief of naval staff जो है, नेवल स्टाफ, ये नियुक्त किए गए हैं कौन? ये नियुक्त किए गए हैं vice admiral Tarun Sobti. Vice admiral Tarun Sobti को vice chief of naval staff यानी कि नौसेना स्टाफ का नया उप प्रमुख नियुक्त किया गया है। ये हैं तरुण सोबती जी, ठीक है, इनको नियुक्त किया गया है। तो ये इनके पास काफी ज्यादा अच्छा एक्सपीरियंस भी है। आईएनएस निशंक, आईएनएस कोरा, उसके बाद आईएनएस कोलकाता, इन सब की कमान भी संभाल चुके हैं। इनको एवीएसएम और वीएसएम अवार्ड भी मिल चुका है। ये दोनों क्या है? वीएसएम मतलब विशिष्ट सेवा मेडल होता है, एवीएसएम मतलब अति विशिष्ट सेवा मेडल होता है, जो आप सुनते हो। तो नौसेना के वर्तमान में अगर अध्यक्ष की बात करें तो ये तो हैं एडमिरल आर हरिकुमार जी। पिछले दिनों में कुछ नियुक्तियां जो हुई हैं उनका रिकॉल कर लेते हैं उनको। तो लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन जी ये बनाए गए हैं सीमा सड़क संगठन यानी बीआरओ के नए महानिदेशक। डॉक्टर दिनेश दास जी ये संघ लोक सेवा आयोग के नए सदस्य बने हैं। के एन शांता कुमार जो हैं ये प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई बोर्ड के अध्यक्ष हैं। गोकुल सुब्रमण्यम ये इंटेल इंडिया के अध्यक्ष बने हैं। Shailesh Gupta media reserve users council India के अध्यक्ष हैं। राहुल नवीन जो हैं ये ईडी के प्रमुख बने हैं और रजनीश कुमार को मास्टर कार्ड इंडिया ने अपना प्रमुख बनाया है।
वैसे नैसकॉम ने दोस्तों इसने अपना अध्यक्ष राजेश नाम्बियार को और उपाध्यक्ष सिंधु गंगाधरन को नियुक्त किया है। जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव जी ये नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए महानिदेशक बने हुए हैं, अध्यक्ष बने हुए हैं। अगला, हाल ही में ग्लोबल इंडियन अवार्ड पाने वाली पहली महिला कौन बनी? तो ग्लोबल इंडियन अवार्ड 2023 ये दिया गया दोस्तों सुधा मूर्ति जी को। सुधा मूर्ति जी ये नारायण मूर्ति जी की पत्नी है जो कि इन्फोसिस के संस्थापक हैं और ये अक्षता मूर्ति की मम्मी हैं। अक्षता मूर्ति ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक की पत्नी है। तो सुधा मूर्ति जी ये फर्स्ट वीमेन बन गई हैं ये अवार्ड पाने वाली। एक्चुअली में ये अवार्ड दिया जाता है कनाडा और भारत का एक संयुक्त मतलब फाउंडेशन है, कनाडा इंडिया फाउंडेशन, उसके द्वारा दिया जाता है। ये भारतीयों को ही दिया ही जाता है, लेकिन बात यह है कि अभी तक सिर्फ पुरुषों को दिया गया था, किसी महिला को नहीं मिला था। तो ये पहली महिला बन गई हैं, ठीक है। तो टोरंटो में इनको एक आयोजन में बुला करके इनको ये सम्मानित किया गया है। पचास हजार डॉलर दिया गया है। खैर पचास हजार डॉलर इनके लिए कुछ नहीं है। कनाडा इंडिया फाउंडेशन के अध्यक्ष हैं सतीश ठक्कर जी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये पहली महिला से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन हैं। पहली महिला सुधा मूर्ति, यहाँ पर मैंने आपको बताया ग्लोबल इंडियन अवार्ड पाने वाली। जया वर्मा सिन्हा, इनका नाम याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, very very most important. Railway board की पहली महिला अध्यक्ष बनाई गई हैं। गीतिका श्रीवास्तव पाकिस्तान में भारतीय मिशन की पहली महिला प्रमुख हैं। सोनाली घोष काजीरंगा नेशनल पार्क में पहली महिला फील्ड निदेशक हैं। कैप्टन अभिलाषा बराक ये भारतीय सेना की पहली महिला लड़ाकू एविएटर हैं। ऋतु खंडूरी उत्तराखंड विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बनी है। माधवी पुरी बुच ये सेबी की पहली महिला प्रमुख बनी थी। और केतनजी ब्राउन जैक्सन ये अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला बनी थी, ठीक है। आगे, हाल ही में ईरानी कप 2023 किसने जीता? तो ईरानी कप 2023 ये क्रिकेट से संबंधित टूर्नामेंट होता है और इसको किसने जीत लिया है? इसको जीत लिया है शेष भारत ने, सौराष्ट्र को हरा करके जीता है, ठीक है, सौराष्ट्र को हरा कर जीता है। देखो ईरानी कप जो होता है ना, ये होता तो क्रिकेट का टूर्नामेंट है, लेकिन ये दो ही टीम के बीच में खेला जाता है। एक तो होती है शेष भारत की टीम, रेस्ट ऑफ इंडिया, एक और टीम होती है वो जो जिसने रणजी ट्रॉफी जीता हुआ रहता है, यानी जो विजेता रणजी ट्रॉफी की रहती है। तो इसने जब सौराष्ट्र को हरा करके ये टूर्नामेंट जीता है तो मतलब रणजी ट्रॉफी कौन विजेता होगी इस बार की? सौराष्ट्र। तो सौराष्ट्र को इसने हरा दिया है, ठीक है, शेष भारत की टीम ने। पिछली बार भी विजेता थी, इस बार की विजेता है। तो साठवां इस बार का ईरानी कप था, इसको जीत लिया है 175 रनों से हराकर सौराष्ट्र को शेष भारत यानी रेस्ट ऑफ इंडिया ने। कभी-कभी आपको रेस्ट ऑफ इंडिया दिख जाएगा तो आप परेशान मत होना, रेस्ट ऑफ इंडिया का हिंदी मतलब होता है शेष भारत, ठीक। अच्छा एक चीज और, ये बीसीसीआई द्वारा आयोजित किया जाने वाला घरेलू टूर्नामेंट है। अब आप मुझे एक कमेंट करके बताओ कि इसका टाइटल स्पॉन्सर कौन होगा? याद आ रहा है कुछ? चलिए मैं बता देता हूं, जिसको जिसको याद आ गया हो कमेंट करके बता दो।
आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। याद होगा मैंने कुछ दिन पहले क्वेश्चन कवर कराया था कि बीसीसीआई जितने भी घरेलू मैच आयोजित कराएगा उसका title sponsor IDFC first bank होगा। क्लियर? तो ये घरेलू टूर्नामेंट है तो इसका स्पॉन्सर ये रहेगा, है ना, कॉमन सेंस की बात है। अब यह है क्रिकेट टूर्नामेंट, तो देखिए क्रिकेट टूर्नामेंट और उसके विजेताओं को मैं लेकर आया हूं आपके लिए। रणजी ट्रॉफी किसने जीता है? सौराष्ट्र ने जीता है, और सौराष्ट्र ने ही दोस्तों इस बार का इस बार का विजय हजारे ट्रॉफी भी जीत लिया हुआ है, ये दोनों भी याद रखेंगे। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2022-23 जो हुआ था उसको मुंबई ने जीता हुआ है। दलीप ट्रॉफी 2023 जो है ये साउथ जोन ने जीता हुआ है, और ईरानी कप शेष भारत यानी रेस्ट ऑफ इंडिया ने जीत लिया है। एशिया कप की अगर बात करें तो एशिया कप पुरुष वाला जीता था भारत ने 2023 में हुआ था, और 2022 में हुआ था महिलाओं वाला, उसको भी जीता है भारत ने। क्लियर? अच्छा, विश्व टीचर्स दिवस के दिन ना एक सरप्राइज ऑफर आपको दिया जा रहा है। जो लोग यहाँ तक वीडियो देख के आए हुए हैं उन्हीं को पता लगेगा। मैं इस ऑफर को कहीं नहीं रिवील करने वाला हूँ, ना ही कहीं पर पोस्ट करूंगा, ना ही कहीं शेयर करूंगा। यहाँ तक जो वीडियो देख के आया है उन्हीं के लिए है, और मैं आपको कूपन कोड बता दे रहा हूँ, धीरे से जाकर के परचेज कर लेना अगर मन होगा तो। आपको कूपन कोड डालना है गुरु सिक्सटी। ये कूपन कोड डालोगे तो आज के लिए आप कोई भी कोर्स लोगे तो सिक्सटी परसेंट का आपको उसमें डिस्काउंट मिलेगा। याद रखना, दोबारा कोई नहीं रिकॉल होगा, यहीं पर आपको बताया गया है, यहीं से आप जाकर इसका कूपन कोड का इस्तेमाल कर सकते हो MJT ऐप पर। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है परचेज करने में तो आप व्हाट्सएप करिएगा, वहां पर आपकी हेल्प की जाएगी, ठीक है। तो जो भी अगर बैच लेना चाहते हैं पेड बैच, वो जाकर के आज इसका यूज कर सकते हैं। तो ये थे दोस्तों टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस। अगर आपको लगता है कि मेहनत की गई है, यहाँ पर आपके लिए आपका समय मैंने बचाया है, आपको ऐसी ऐसी चीजें ला करके दी है जो आप आलस्य की वजह से नहीं खोजते, तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर देना, शेयर भी कर देना। देखो शेयर करो, शेयर नहीं करोगे तो फिर मजा कैसे आएगा, मतलब व्यू नहीं बढ़ेंगे तो मजा कैसे आएगा। हमें लगेगा कि इतना मेहनत करते हैं आप लोग कुछ सपोर्ट ही नहीं करते हो, आपके लिए इतनी चीजें दी जाती है, इतना वैल्यूएबल कंटेंट आपको फ्री में दिया जा रहा है, फ्री में। किसी भी पेड कंटेंट में भी ऐसा करंट अफेयर आपको नहीं मिल रहा होगा। तो आप अगर आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पर मेहनत की जा रही है, आपके लिए फ्री कंटेंट दिया जा रहा है, तो आप शेयर करो, कैसे भी शेयर करो, किसी की वीडियो में जाके कमेंट करो, चाहे चाहे जाकर के कहीं पर व्हाट्सएप पर किसी के सर पे दे मारो, कहीं भी करो, कुछ भी करो, लेकिन शेयर जरूर करो वीडियो को, ठीक है। बहुत ज्यादा जरूरत है शेयर करने की। व्हाट्सएप चैनल से भी आप हमारे जुड़ सकते हैं और व्हाट्सएप चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर भी मैं दिन भर जो जो भी घटनाएं होती रहती हैं बड़ी बड़ी, वो मैं आपको वहां पर बताता रहता हूँ, पोस्ट करता रहता हूँ रेगुलर। आप हमसे आराम से जुड़े रहेंगे अच्छे से। व्हाट्सएप चैनल के माध्यम से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर आप में नहीं चल रहा है तो अपडेट कीजिए, व्हाट्सएप चलेगा। टेलीग्राम ग्रुप पर जितनी भी पीडीएफ होती हैं वो भेजी जाती हैं। टेलीग्राम ग्रुप हो या व्हाट्सएप ग्रुप हो, ग्रुप भी है व्हाट्सएप के, तो वहां पर पीडीएफ भेजी जाती रहती है। व्हाट्सएप चैनल पर आपको तरह तरह की news, तरह तरह के अपडेट्स और इमेजेस फॉर्म में जो जो चीजें रिवीजन वाले पॉइंट रहते हैं वो मैं भेजता रहता हूँ।
दोनों ही ज्वाइन कर सकते हो। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था विश्व आवास दिवस, इसके लिए मेजबान देश कौन चुना गया है? तो विश्व आवास देश के लिए मेजबान देश है अजरबैजान। अंतिम बार देशव्यापी जातिगत जनगणना हुई थी 1931 में, ठीक है। चलिए जनगणना पर मैं आपको एक वीडियो ला करके दूंगा, ये वीडियो तो बनता है, इस समय जनगणना बहुत तेजी से चर्चे में है। प्रसिद्ध नोबेल पुरस्कार कब प्रदान किया जाता है ये आप बताइएगा। नोबेल पुरस्कार प्रत्येक वर्ष किस दिन प्रदान किया जाता है, किसकी, किसके उपलक्ष्य में प्रदान किया जाता है? पुरुष सैफ चैंपियनशिप 2023 किसने जीता हुआ है? दोनों क्वेश्चन बहुत ही आसान है, जो लोग रेगुलर होंगे वो जरूर आंसर कर पाएंगे। आप लोग आंसर कीजिए, डिटेल भी जो भी हो आप आंसर कीजिए, उसको भी डिटेल्स भी लिखिए। कोशिश किया कीजिए आप लोग कमेंट करने की, ठीक है। जो भी चीजें आपसे पूछी जाए आप कमेंट करके जरूर बताओ। और बस फिलहाल इतना ही रखते हैं वीडियो में। पसंद आई है तो लाइक शेयर कर देना। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।